हेलो फ्रेंड्स, आपको करवा चौथ की बहुत बहुत बधाई हो। और अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आप ये सोच रही हैं कि मैं करवा चौथ का व्रत करूँगी, तो निराहार या बिना पानी वाला व्रत बिल्कुल ना करें। प्रेगनेंसी में अगर आप खाली पेट रहती हैं तो बच्चे को ग्लूकोज नहीं मिलता है और बच्चे की आ, बच्चे को नुकसान हो सकता है, इसलिए आप खाना पीना अपना बिल्कुल बंद ना करें। व्रत आप ज़रूर करिए, लेकिन दिन भर में आप पानी ज़रूर पीते रहिए। पानी के साथ आप फ्रूट जूसेस ले सकती हैं, फ्रूट्स ले सकती हैं, प्रोटीन पाउडर अपना ले सकती हैं, इसके अलावा दूध ले सकती हैं और चाय वगैरह भी ले सकती हैं। चाय का सेवन कम से कम करें, दूध आप थोड़ा ज़्यादा ले सकती हैं। तो नारियल पानी आप ले सकती हैं और जो भी फ्रूट्स आपको खाना हो, केला है, सेब है या एप्पल, बनाना या अनार वगैरह, इस तरीके से आप कुछ भी फ्रूट्स आप ले सकती हैं। अब अगर आपके ये है कि आपको कुछ खाना पीना नहीं है तो डॉक्टरी सलाह यही है कि आप इस तरीके का व्रत ना करें। जब भी अगर आपको व्रत करना ही है डेफिनेटली, तो पानी तो ज़रूर पीना है, पानी के साथ में फ्रूट, फ्रूट जूसेस, दूध, सूप, ये सब ज़रूर आप ले सकती हैं। तो अपना करवा चौथ मनाइए, अपने पार्टनर के साथ एंजॉय कीजिए, लेकिन अपने बच्चे का भी ध्यान रखिए। आने वाला बच्चा आप ही की फैमिली का हिस्सा है, तो उसके लिए आप ज़रूर ध्यान रखिए। बहुत बहुत आपको करवा चौथ की शुभकामनाएं।